अज हम स्पेस करेंगे मुल्टी मीडिया क्या है एक ऐसी तर्म है जो कि दो ग्रॉल निल कंसेप्ट से मोइच अर्फिल म mobile का मतलब owns एंक से ज्यादा ऑर मेडिया का मतलब मतलब एक से ज़्यादा टेक्निक्स को यूज करना Multimedia is a combination of different media elements like text, audio, graphics, video, animation मतलब हमें different types के media elements है text, audio, graphic, video, animation इनको use करके हम अपने काम को complete करते हैं When you provide the structure of linked elements through which the user can navigate interactive multimedia becomes hypermedia दीकिए hypermedia क्या होता है जब आप इन सब text को, audio, graphic, video, animations को use करते हो ऐसे में को आप separately ही use कर सकते हो आप इनको एक जगह पर भी use कर सकते हो separately भी use कर सकते हो तो जब आप एक चीज़ पर दूसरी चीज़ पर जाने के लिए एक link बनाते हो उनको एक structure manner में एक link करते हो कि जैसे ही आप hypermedia के ऊपर करो और एक picture आजाए तो इस तरह से जो linking करते हो एक systematic way में उसको हम कहते है hypermedia ठीक है next is hypermedia and hypertext आप किसी picture के ऊपर भी लिंक कर सकते हो आप किसी picture के ऊपर भी link कर सकते हो टेक्स के ऊपर क्लिक किया और आपकी picture खुल गई या एक पूरी PDF फाइल खुल गई या कोई और भी data खुल जाता है यह आप link करते हो दोज elements के बीच में different form यह हमारे पास multi-media elements एक है dynamic elements और एक होता है static elements dynamic elements में आपने होते है video, animation और audio what does it means जो changes होते है आप video चलती है आप देखते हो कि एक बाद एक एक अपने आप scene change होते है same animation और audio audio में भी क्या होता है कि एक परसे एक प्ली line बहुता है तो उसमें words change होते है तो यह dynamic elements जो कि change होते है static elements में क्या आपता है static elements में एक चीज़ फिक्स होती है जैसे कि एक test हमने लिखिया multimedia और वो change नहीं हो रहा एवन अगर video चल रही है कोई audio बोल रहा है तो उसमें जो text उसने बोला है वो थो same ही रहेगा बट वो एक continue manner में रहेगा इन दोनों चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है अब graphics है ग्राफिक्स में भी क्या होता है कि एक graph आप शो करते हो कोई भी बार चार्ट शो करते हो कोई भी चार्ट शो करते हो तो वो static form में होता है कि अगर आप उस पे click करोगे तो दूसरी चीज़ खूल सकती है पट वो graph का as it is ही रहेगा तो यह है static element and dynamic element next is components of multimedia अब इसमें हम 5 components लेते है audio, graphics, video, animation and text लेकि बताना काफी नहीं होगा अगर आपको अच्छे marks लेने हैं तो आपको इनको explain भी करना पड़े अब हम देखते हैं component of multimedia में एक तो होता है capture devices जैसे कि आप video record करते हो याप कोई video capture करते हो जैसे कि आप चीज बनाते हो tactile sensors, VR devices तो यह सब आते हैं capture devices ले storage devices जैसे कि hard disk, cd-rom, jib drives, dvd-region में कि आप data store करके रख सकते हो capture devices जिनसे कि आप चीजों को बनाते हो, create करते हो next is communication networks जिसके थूँ आप communication को possible करते हो जैसे कि ethernet, token, intranet internet होता है कि जब आप एक से ज्यादा worldwide बात करते हो intranet होता है जब सिर्फ दो परसन के बीच में लिंक हो या सिर्फ एक परसन ही अपनी company में throughout the link create करता है next is text text is अब आप इनको लिखोगे कैसे इनकी form क्या होगी आप एक हैडिंग बनाए पहले आपने पिच्चर बना दिया एक text के form में अब आप उसको explain करोगे text क्या है एक letter है या एक symbol है basic element to present information किसी भी information को आप text के बिना आप पिजिए कर नहीं सकते हो in the form of words sentence and paragraph is used to communicate thoughts, ideas and facts किसी भी form में हो आपको अपने ideas को बताने के लिए sentences बनाने के लिए text की जूर्त पड़ती ही पड़ती है the easiest of all multimedia elements to manipulate सबसे ज़्यादा easy way कि अगर आप एक test के ओकर hypermedia से भी कोई link करते हो तो वी सबसे easy way होता है next is graphics graphics क्या होती है still images होती है images तो होती है जैसे कि वीडियो में भी images यूज कर सकते हो आप animations में भी कर सकते हो but animations में क्या होता है वो pictures हिलती रहती है graphics में क्या होता है still images होती है backbone of any multimedia product graphics जो है वो किसी भी multimedia product backbone होता है use to visualize important part of communication process use to add emphasis, direct attention, illustrate concepts अगर कि अगर मैं graph दिखाऊं तो अगर कोई भी data पर समझ में आ जाएगा कि कौँसी जादा है कौँसी जादा है कौँसी ताम है अगर मैं लिखके दिखाऊंगी तो आपको चीज़े रहेंगी अचार को आपको याद रखना भी बहुत easy होता है next is audio audio में होता है अगर आपको हिंदी समझ में अच्छे से आ गई आपको अच्छे से आ गई आप से पेपर में मांक से कौर्डिंग सकते हो तो audio का फाइदा यह होता है कि यह multi-media का एक fundamental concept है basic level पे sound act as a notice और warning basic level पे sound से में हम notice करने ही लग जाते है next is to enhance is attraction of the multimedia presentation help to increase concentration next is video video में क्या आई है moving picture है combines picture of graphic and audio to create dynamic content for multimedia products की एक क्या करती है graphics को और audio दोनों को combine कर लेती है next is to recognize the impact of seeing the actual event rather than reading or listening to it मतलब video में क्या रता है कि आप video को देख भी रही हो audio से आप उसको सुन भी रही हो video में combine करती है दोनों को तो आपको better way हो जाता है मजने के लिए next आता है हमारा animation animation में क्या है to create movement on the screen आप picture तो still images graphics में आगई वीडियो में audio दोनों आगई animation में क्या होता है एक picture जो की move कर रही है movement कर रही है play huge role in entertainment providing action and realism and in education providing visualization and demonstration effective for training applications इसका जो exact use होगा education में कैसी होगा मैं आपको अपनी next video में प्रोपर content के साथ समझाऊंगी effective for training applications जैसे कि simulation process होता है या air plan में होता है कि उनको pilots को plane वडाना सिखाता है तो उनको exactly starting में ही plane में नहीं नहीं बिठा दे है वो एक application होती है जिसमें कि simulation क्रेट किया जाता है उनको training दी जाती है ठीके वो animation के थूँ होता है movement are made from many steel images अब इसमें एक image नहीं होती है या एक ही पिचे हिलती नहीं है इसमें बहुत साथ still images को create करके उनमें movement की जाती है तो यह था हमारा multimedia का concept जिसमें हमने components और elements संझे है अब next time इसका multimedia का education में क्या use है teaching में कैसे use होती है वो संझेंगे अगर आपको मेरा session पसंद आये तो please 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 like or share जरूर कीजिए और सबसाइब कुना किया हो तो जरूर कर लिजेगा thank you thank you so much